तो नमस्कार, मैं हूं उमेश कुमार और आप देख रहे हैं मेडिसिन इंफॉर्मेशन फ्री Advice. तो दोस्तों, calcium with vitamin D three and vitamin B twelve suspension, इसकी brand name Calciway B twelve suspension के नाम से यह उपलब्ध है मार्केट में। Calciway ब्रांड नेम है जो manufacturing by smart laboratories company इसे मैन्युफैक्चरिंग करती है। और इसकी कीमत की बात करूं तो वन ट्वेंटी रुपीज़ यानी एक सौ बीस रुपये दो सौ एम एल की बोतल में यह मार्केट में आसानी से मिल जा रही है। तो दोस्तों, इसकी यूज़, बेनिफिट एंड हानि के बारे में मैं आज पूरा डिटेल इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूं। और चैनल में दोस्तों नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन का घंटी जरूर दबाएं। तो दोस्तों आज वीडियो शुरू करते हैं। Calcium with vitamin D three and vitamin B twelve suspension, इनके उपयोग के बारे में आज जानता हूँ। संपूर्ण शरीर एवं मानसिक विकास के लिए प्रोटीन, वसा एवं कार्बोहाइड्रेट को जरूरी समझा जाता है, जिससे हमारी सही मात्रा नहीं मिलने के कारण से हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के बीमारियों से गुजरना पड़ता है, जैसे मस्तिष्क एवं हड्डियों से संबंधित बीमारी, विशेषकर विटामिन b12। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं vitamin b12 की कमी के कारण से होती है एवं vitamin D3 का भी एक अहम योगदान है। इसे निमित्त यानी पूर्ण आहार नहीं मिलने के कारण से हमें इस समस्या से गुजरना पड़ता है और इनके अलग से भी हमें गंभीर रोगों से भी इसे बचाया जा सकता है। यदि हम इस सिरप को इस्तेमाल करते हैं या ऐसे सामग्री खाते हैं या पीते हैं जिससे हमारी जो है vitamin B twelve and D three मिलती है, तो हम विभिन्न रोगों से हमारे शरीर को बचाया जा सकता है। तो नवजात छोटे बच्चे एवं गर्भवती महिला को भरपूर पौष्टिक के आहार की ज़रूरत पड़ती है। नहीं मिलने से इसकी कमी के कारण से बच्चे में रेक्टस एवं युवाओं में ऑस्टोमैलेशिया नामक की हड्डी कमज़ोर हो जाती है। इन दोनों रोगों में हड्डी की कठोरता यानी कठोरता को कमी पाया जाता है, जिससे कमज़ोर हो जाता है हड्डी एवं लचीला हो जाता है। इससे हड्डी में विभिन्न प्रकार के रोग होने लगता है। उसी प्रकार उसे पूरा करने के लिए vitamin D3 को दिया जाता है एवं गर्भावस्था के दौरान vitamin b12 की कमी से भी बच्चों को तंत्रिका नल में समस्या होने लगती है। यह संभावना पाँच गुना बढ़ जाती है। इसे बचने के लिए प्राकृतिक खाद्य पदार्थ भी आप दे सकते हैं। प्राकृतिक खाद्य पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जैसे सूरज की रोशनी से आप vitamin D3 यानी vitamin D3 calcium को प्राप्त कर सकते हैं। इनके अलावे आपको आपके शरीर में प्रचुर मात्रा में पाए जाने की ज़रूरत है, जिसे अंडा एक पौष्टिक तत्व है जिसे आप calcium को पूरा एवं विटामिन b12 एवं डी थ्री का लाभ पूरा ले पाएंगे एवं मीट, मुर्गा, दूध एवं का सेवन जरूर करना चाहिए, तभी आपकी vitamin B twelve and vitamin D three का कमी को पूरा कर पाएगी। गर्भवती महिला के लिए यह पूर्ण रूप से सुरक्षित है और स्तनपान कराने वाली यानी कि छोटे बच्चे हैं जो दूध पिलाते हैं उनके लिए भी यह पूर्ण रूप से सुरक्षित है। किडनी के लिए भी यह सुरक्षित है। जो मरीज किडनी एवं गुर्दे के बीमारी से जूझ रहे हैं उसके लिए भी यह दे सकते हैं, उसे भी किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, उसे पूर्ण रूप से सुरक्षित है। हृदय रोग एवं एलर्जी, अनियमित दिल की धड़कन जैसी एवं लिवर रोग में भी आप इस सिरप को दे सकते हैं। परंतु जब भी इस दवा का इस्तेमाल करें तो अपने नज़दीकी डॉक्टर की देखरेख पर ही इस दवा को लेनी चाहिए, अपने मर्जी से इस दवा को नहीं लेना चाहिए। इस दवा का साइड इफ़ेक्ट नहीं के बराबर है, बिल्कुल नहीं के बराबर है। और ऐसे आपको किसी भी समस्या होती है तो आप हमारे नंबर पे कॉल करें एवं नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। और चलते चलते चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।